नमस्कार M B Sir Classes के समस्त विद्यार्थीगण। तो हम लोग पिछली क्लासेस में जैसा कि डिस्कशन कर चुके थे, हम लोगों ने प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के बारे में समस्त जानकारी प्राप्त की। उसमें अफर्मेटिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव तीनों प्रकार के सेंटेंस आपको दिए गए थे। तो उसमें कैसे सहायक क्रिया लगेगी, क्या पहले लिखा जाएगा, इन सब तमाम चीज़ों के बारे में आपको पढ़ा दिया गया था। तो आज हम लोग एक नए ट्रांसलेशन के साथ चल रहे हैं और वो टेंस कौन सा है, present perfect tense. तो present perfect tense से नाम से ही क्लियर है कि परफेक्ट का मतलब होता है पूर्णता, इसका मतलब वो काम पूर्ण हो चुका है। तो इसकी पहचान सबसे ज़रूरी है कि इसकी पहचान क्या है, सबसे पहले हम लोग इसको देखते हैं। तो पहचान इसकी क्या है, चुका है, चुकी है, चुके हैं, <clears throat> चुका हूँ, ये शब्द आते हैं अंत में। या लिया है, ली है, लिए हैं, ये भी आता है। या कभी-कभी ये दोनों शब्द नहीं दिखते हैं, तीसरे प्रकार का एक और शब्द दिखता है। या है, ये है, ये है, या हूँ। तो अगर इस प्रकार से वाक्य आपको मिल रहे हैं तो इसका मतलब तुरंत आपको समझ जाना पड़ेगा कि ये कौन सा टेंस है, वो है present perfect tense. तो अब जब आप पहचान गए तो फिर अगली बात आती है कि आखिर इसको सहायक क्रिया इसकी क्या है, कैसे सहायक क्रिया का प्रयोग करेंगे, वर्ब की कौन सी फार्म लगेगी। तो उसके लिए यहाँ पे नियम लिखा हुआ है। तो नियम सबसे पहले हम लोग लिखते हैं कर्ता। सबसे पहले सब्जेक्ट को लिखते हैं। सब्जेक्ट के हिसाब से सब्जेक्ट एक वचन का है, सिंगुलर है कि प्लूरल है, यानी अगर एक वचन का है तो है ही लगाएँगे हेल्पिंग वर्ब के रूप में, और अगर बहुवचन का है तो है हेल्पिंग वर्ब के रूप में लगाएँगे। और उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म ये हमेशा लिखी जाएगी। ये पिछले वीडियो में भी मैंने डिस्कशन किया था कि अगर कंटिन्यूअस टेंस है, यानी प्रेजेंट का कंटिन्यूअस हो, चाहे पास्ट का हो, चाहे फ्यूचर का हो, तो कंटिन्यूअस टेंस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी आप लोग लगाते हैं, और हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी उसमें लगेगी अगर कंटिन्यूअस टेंस है तो। लेकिन अगर जो है यही टेंस परफेक्ट में कन्वर्ट हो जाए, यानी प्रेजेंट परफेक्ट हो, चाहे पास्ट परफेक्ट हो, चाहे फ्यूचर परफेक्ट हो, तो उन तीनों टेंसों में जो मुख्य क्रिया है सदैव अपने थर्ड फॉर्म में ही लिखी जाएगी, इसमें आपको सोचना ही नहीं है। तो यहाँ पर यह बात हमेशा के लिए याद रख लीजिए कि अगर परफेक्ट टेंस है तो वर्ब की थर्ड फॉर्म, और अगर कंटिन्यूअस टेंस है तो कंटिन्यूअस टेंस के लिए हम लोग वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़ कर ही वहाँ पर लिखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म हो गई। इसके बाद जो बचता है वो सब ऑब्जेक्ट हो जाएगा। <clears throat> Main verb के बाद जो भी बचेगा, हो सकता है कि ऑब्जेक्ट एक ना हो, एक से अधिक भी हो, तो उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो सब ऑब्जेक्ट के रूप में ही ये सब लिखे जाएँगे। तो अब यहाँ पे जैसे एग्जांपल, मैंने उसे देखा है, तो मैंने का अंग्रेजी होता है आई, अब आई चूँकि बहुवचन माना गया है तो उसके लिए जो हेल्पिंग वर्ब है वो है यहाँ पे प्रयोग होगी। और अब चूँकि दे, देखा है या देख लिया है, जैसे देखा है कुछ लोगों को ये नहीं समझ में आता होगा कि देखा है कौन सा टेंस है, चूँकि इसमें तो ना तो चुका है चुकी है दिख रहा है, ना लिया है ली है दिख रहा है, ना या है ये है दिख रहा है, तो आखिर ये कैसे प्रेजेंट परफेक्ट हो गया। तो कुछ टेंस ऐसे भी आपको मिलेंगे जो देखने में नहीं लगेंगे, लेकिन वो वास्तव में जो है वो प्रेजेंट परफेक्ट में ही आएँगे। जैसे एग्जाम्पल, तो अगर मैं यही कहता कि मैंने उसे देखा, तो यहाँ पे वो पास्ट इंडेफिनिट टेंस होता। मैंने उसे देखा है तो यह प्रेजेंट परफेक्ट हो जाएगा। मैं उसे देखता हूँ तो क्या हो जाएगा, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस हो जाएगा। तो यहाँ पर वर्ब को ध्यान में रखते हुए ही ये डिसाइड किया जाएगा कि कोई टेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट में जा रहा है कि प्रेजेंट परफेक्ट में जा रहा है कि पास्ट इंडेफिनिट में जा रहा है। तो यहाँ पे देखा है माने देख लिया है। तो कभी-कभी ऐसे भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो उसकी मूल भावना है तो उसको देख करके आपको समझना पड़ेगा कि इसमें जो है वो कौन से टेंस में ये अप्रोप्रिएट लिखा जा सकता है, ज़्यादा बेहतर माना जा सकता है। तो इसमें जो है वो प्रेजेंट perfect tense के तहत ही इसको हम लोग लिख पाएंगे। तो यहाँ पे अब देखना का अंग्रेजी होता है सी, तो यहाँ पर सी का थर्ड फॉर्म यानी सी सा सीन, तो इसमें वर्ब की थर्ड फॉर्म की इंपॉर्टेंस परफेक्ट में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और चूँकि हर वर्ब जो है अपने थर्ड फॉर्म में लिखी जाएगी, तो इसलिए थर्ड फॉर्म भी आपको पता होनी चाहिए कि कैसे हम लोग थर्ड फॉर्म को लिखेंगे और क्या, कैसे उसको याद करेंगे। तो याद भी करना पड़ेगा आपको कि जो भी कुछ लगातार जो यूज होने वाली वर्ब्स हैं उनके आपको first form, second form as well as third form ये आपको याद करना पड़ेगा, क्योंकि तभी आप इसमें कर पाएंगे, अदरवाइज़ आपको थर्ड फॉर्म नहीं पता है तो फिर वहाँ पे दिक्कतें आ जाएंगी। तो I have seen him हो गया, ठीक है। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल के तौर पर अब हम लोग चलते हैं, तो इसका एग्जाम्पल अगला हम लोग ले लेते हैं। तुम स्कूल नहीं गए हो, तो इसमें देखिए या है, ये है, ये है, ये इत्यादि शब्द आ रहे हैं। तो इसका मतलब ये दिखने से ही ये लग रहा है कि प्रेजेंट perfect tense में होगा। तो अब यहाँ पे जैसे नाट अगर लगाना है तो नाट कहाँ पे, नाट की लोकेशन क्या है, नाट की लोकेशन है या है हेल्पिंग वर्ब के ठीक बाद होती है। यहाँ पे अगर नाट आपको लगाना है तो यहीं लगाएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा यू। अब यहाँ पे यू चूंकि प्लूरल फॉर्म है तो यहाँ पे हैव लग जाएगा, और उसके ठीक बाद चूंकि नाट इसमें नहीं दिया हुआ है, नहीं का उल्लेख है, तो यहाँ पे हो जाएगा not gone to school.
ठीक है, तो अगले टेंस में हम लोग चलते हैं। इसमें कुछ विशेष नियम जो भी हैं, अच्छे अच्छे ट्रांसलेशन, उसको मैं कराने का प्रयास करता हूं, जिससे कि आपके डाउट्स जो है वो क्लियर हो जाएं। चूँकि इसमें जब अलग किस्म के इंट्रोगेटिव आते हैं तो वहाँ पे लोगों को दिक्कतें हो जाती हैं, तो हम लोग उस पर भी डिस्कशन यहाँ पे करेंगे। अब इसका कैसे आप लोग करेंगे, तो ये भी सिंपल ही है एकदम। तो ये सब एकदम सिंपल ट्रांसलेशन के तहत चल रहे हैं। तो यहाँ पे यू, अब यहाँ पे ये प्लूरल फॉर्म है तो you have not इसके तुरंत बाद लगेगा, और गो वेंट गान मार्केट। ठीक है, तो इसको ऐसे आप लोग लिख सकते हैं। लेकिन अगर आपको इसमें भी कुछ ट्रांसलेशन ऐसे आएंगे कि जो हो सकता है कि वो इंट्रोगेटिव में चले जाए, तो इंट्रोगेटिव के लिए मैंने दो चीज़ें बताई थी कि इंट्रोगेटिव दो तरीके के हो सकते हैं, एक में जिसमें क्या पहले रहेगा और दूसरे में क्या क्यों कब कैसे, ये सब बीच में रहते हैं। तो अब यहाँ पे हम लोग इंट्रोगेटिव थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि इसमें इंट्रोगेटिव अगर दिया रहेगा तो कैसे आप लोग इसको लिखेंगे। तो अब जैसे बहुत ही महत्वपूर्ण ट्रांसलेशन, क्या वे ताज कभी नहीं देखे हैं। तो अब यहाँ पे देखिए, तो देखा है देखी है, अभी पहला ट्रांसलेशन इसी पे था, तो इसका मतलब ये किस में चला जाएगा, ये present perfect tense में ही लिखा जाएगा। लेकिन अब यहाँ पर इसमें एक समस्या ये आ रही है कि इसमें हैज लगेगा कि हैव लगेगा, ये किस पे डिपेंड करेगा, तो ये डिपेंड करता है कि यहाँ पे आपका सब्जेक्ट कौन सा है। सब्जेक्ट आपका वे है जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, तो वे के लिए आप क्या इस्तेमाल करेंगे, हैव इस्तेमाल करेंगे। और कभी नहीं, तो नहीं के लिए यहाँ पे नाट नहीं लिखा जाएगा। ये चीज़ें आप लोग हमेशा याद रखिएगा कि कभी नहीं, तो कभी नहीं दिया हुआ है तो इसका मतलब है कि इसकी पूरे की अंग्रेजी जो है वो होती है नेवर।
ठीक है, तो पूरे की अंग्रेजी होती है नेवर, तो कभी नहीं, इसका मतलब है कि यहाँ पे नॉट नहीं लिखा जाएगा। इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा कि कभी नहीं, ये कंप्लीट इसका इंग्लिश है नेवर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हैव दे, अब इसके बाद नेवर लिख दीजिए, नेवर। अब यहाँ पे have they never, अब यहाँ पे नॉट उट नहीं लिखना है, नहीं तो पूरा ट्रांसलेशन गलत हो जाएगा, जो कभी नहीं पूरी इंग्लिश होती है नेवर सीन दी ताज। ठीक है, तो इसमें क्या शब्द पहले आया है, तो इंट्रोगेटिव का ये वन है, टाइप वन है, क्या शब्द पहले आता है। और एक दूसरे टाइप का भी इंट्रोगेटिव होता है, इसमें क्या, क्यों, कब, कैसे, सब बीच में आते हैं। तो हम लोग एक एग्जाम्पल उसका भी ले लेते हैं। अब दूसरा एग्जाम्पल, तो अब इसको हम लोग को करना है इसको, वे आज किताब खरीदने जौनपुर क्यों नहीं गए हैं। तो टेंस को देखकर ही आप पहचान सकते हैं कि यह है, ये है, ये है, इसमें दिया हुआ है, तो ये कौन सा टेंस होगा, तो ये present perfect tense के तहत लिखा जाएगा। और ये जो है इसमें क्या, क्यों, कब, कैसे, ये बीच में लिखा हुआ है, तो इसका मतलब है कि ये टाइप टू के तहत हम लोग चल रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोगों को क्या लिखना पड़ेगा, वाई। अब बताइए वाई के बाद आप इसके बाद क्या लिखते हैं, तो इसके बाद सदैव प्रश्नवाचक शब्द के बाद हम लोग लिखते हैं इसका हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब क्या है, हैज लगेगा कि हैव लगेगा, तो यहाँ पे हैव, हैव, हैव लिख दिया आपने। अब इसके बाद वे की अंग्रेजी क्या होती है, दे। अब कर्ता के बाद, ठीक कर्ता के बाद यहाँ पर नाट की लोकेशन होगी, not have they, why have they not. अब इसके बाद गए हैं तो जाना, तो जाना का अंग्रेजी गो वेंट गान, गान हो जाएगा। अब इसके बाद क्या लिखेंगे? अब मेन समस्या यहाँ आती है कि किताब खरीद, आज बचा आज किताब खरीदने जौनपुर, तो इतना सब बचा हुआ है, तो उसको कैसे लिखेंगे? तो सबसे पहले प्रश्नवाचक शब्द, हेल्पिंग वर्ब, सब्जेक्ट लिख दिया, करता, इसके बाद नाट, और इसके बाद आपने मुख्य क्या लिखा है, मुख्य क्रिया इसकी। तो इसके बाद कर्म लिखेंगे। तो कर्म क्या है, कहाँ नहीं गए भाई, ये बात आती है, इसमें कहाँ जोड़ देंगे तो कहाँ आ जाएगा, तो कहाँ नहीं गए तो जौनपुर, तो यहाँ पे हो जाएगा जौनपुर, जौनपुर हो जाएगा। तो अब जौनपुर लिख दिया आपने, क्रिया के ठीक बाद जो है कर्म। अब जौनपुर के बाद जो बचता है शेष, उसको लिखना है आपको। तो क्या बचा है, किताब खरीदने। तो इसकी अंग्रेजी लिखने के लिए जिसमें ना ने नी शब्द अगर जुड़ा होता है, तो ना ने नी शब्द जुड़ा होता है तो आप उसमें वर्ब में टू लगा देते हैं, टू लगा के ही उसको लिखेंगे आप। तो अभी और ट्रांसलेशन आएंगे, इस पे डिस्कशन होगा, तो वहाँ पे इस चीज़ को याद रखिएगा कि जिसमें ना ने नी, जिस क्रिया में ना ने नी शब्द जुड़ा रहेगा तो उसकी इंग्लिश जो है हम लोग टू लगा के करते हैं इसको। तो यहाँ पे टू लगा देंगे, टू जिसमें ना लगा है उसी में टू लगाएंगे, तो खरीदने, ठीक है। तो इसका अंग्रेजी बाई होता है, तो टू बाई, टू बाई। अब यहाँ पे बुक, और पिछली बार हम लोगों ने डिस्कशन किया था यहाँ पे कि आज, कल, परसों, today, tomorrow, that day, every day, each day, ये सब जो वाक्य आते हैं मोस्टली हम लोग कहाँ लिखते हैं, अंत में लिखते हैं इसमें। तो इसमें बीच में आप कहीं मत इसको लिखिएगा, नहीं तो पूरा ट्रांसलेशन गलत हो जाएगा। इसको हमेशा आप कहाँ लिखेंगे, अंत में। तो यहाँ पर हो जाएगा टू डे, ठीक है। तो ये प्रश्नवाचक शब्द हो गया। तो ऐसे ही आपको करना है इसमें ट्रांसलेशन की जो भी दिया होगा, सबसे पहले प्रश्नवाचक शब्द, फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर कर्ता, फिर नॉट, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, फिर कर्म, और इसके बाद जो बचा हुआ चीज़ें हैं वो सब लिखेंगे आप लोग, ठीक है। तो एक ट्रांसलेशन और मैं दे दे रहा हूँ, उसको आप लोग करिए।
आज वर्षा क्यों नहीं हो चुकी है? अब इसको कैसे लिखेंगे आप? तो इसमें सबसे अहम बात यह है कि इसमें कर्ता ही नहीं पता है कि कर्ता क्या है। तो इस प्रकार के वाक्य को लिखने के लिए हम लोग जैसे वर्षा, अब ये महत्वपूर्ण बात है यहाँ पे समझना, वर्षा, समय, ऋतु, दिन, तारीख, वर्ष इत्यादि अगर शब्द आते हैं तो उसमें इट का प्रयोग किया जाता है। तो it he as a subject के रूप में यहाँ पे लिखा जाएगा। तो इस चीज़ को आप लोग बेहद याद रखिएगा। वर्षा, समय, दिन, तारीख, महीना, वर्ष, ये सब अगर चीज़ें आपको ट्रांसलेशन दे रहा है तो वहाँ पर आपको इट का प्रयोग करना है। तो इसको कैसे लिखेंगे, यहाँ पे it he as a subject के रूप में यहाँ पे लिखा जाएगा, यानी कर्ता के रूप में जो है वो इट का ही प्रयोग इसमें होगा। अब आधे लोग सोचेंगे कि वर्षा कर्ता क्यों नहीं हो सकता, तो वर्षा होना यह वर्ब है, न कि सब्जेक्ट है, न कि ये कर्ता है। ठीक है, तो वर्षा कभी कर्ता नहीं बन सकता। वर्षा, वर्षा होना का अंग्रेजी होता है रेन, और रेन कभी कर्ता नहीं होता है, इसे हमेशा वर्ब के रूप में ही इसको हम लोग लिखते हैं। तो जब ये वर्ब हो गया तो इसमें ये नहीं पता है कि इसमें कर्ता कौन सा है, सब्जेक्ट कौन सा है। तो सब्जेक्ट जब नहीं पता है तो वर्षा, समय, ऋतु, दिन, तारीख से संबंधित बात है, तो इसमें जो है हम लोग सदैव कर्ता के रूप में हम लोग इट का प्रयोग ही करेंगे। तो इसमें हम लोग इट का भी, इट का भी प्रयोग आपको आगे पढ़ाया जाएगा, इस पर और जो ट्रांसलेशन है बताए जाएंगे, लेकिन अभी के लिए चूँकि ट्रांसलेशन के सेगमेंट में आ गया है तो इसलिए इसका जिक्र करना ज़रूरी है कि अगर वर्षा, समय, ऋतु, दिन, तारीख ये सब वाक्य आ रहे हैं तो वहाँ पर इट से ही जो है वो ट्रांसलेशन की शुरुआत मानी जाएगी, यानी वही कर्ता के रूप में प्रयोग होगा। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखिए, तो सबसे पहले क्यों, तो क्यों की अंग्रेजी क्या लिखते हैं हम, हम लोग, वाई। अब बताइए इसमें हेल्पिंग वर्ब लिखी जाएगी, तो हेल्पिंग वर्ब क्या है इसमें, हैज लगेगा क्या है, तो इट जो है वो एक वचन कर्ता के रूप में ही ट्रीट होगा, एक वचन कर्ता के रूप में माना जाएगा। तो यहाँ पे हैज, अब तुरंत इट लगेगा, चूंकि इट ही करता है, चूंकि हेल्पिंग वर्ब के ठीक बाद आप क्या लिखते हैं, कर्ता लिखते हैं। तो कर्ता क्या है इसका, इट है। वाई प्रश्नवाचक हेल्पिंग वर्ब हो गई, इसके बाद तुरंत आपने कर्ता लिख दिया इट। अब अगर नाट दिया है तो कर्ता के ठीक बाद ही नाट लिखा जाता है, तो यहाँ पे हो गया नाट। अब नाट के बाद क्या लिखते हैं, मुख्य क्रिया। तो मुख्य क्रिया क्या है, वर्षा होना। वर्षा होना हमारी मुख्य क्रिया है, तो उसकी अंग्रेजी क्या हो जाएगी, रेन्ड।
रेंड यानी वर्षा होना का अंग्रेजी रेंड। तो अब इसके बाद जो बचा है उसको लिख सकते हैं आप लोग। तो यहाँ पे टुडे, एक चीज़ मैंने बताई थी, today, tomorrow, yesterday, that day, previous day, ये सब हमेशा आप लोग अंत में ही लिखेंगे। देखिए हर टेंस में अंत में ही लिखा जा रहा है इसमें। तो इसका क्या हो जाएगा, why has it not rained today. फिर समझ लीजिए, सबसे पहले प्रश्नवाचक वाक्य और है, इसके बाद हेल्पिंग वर्ब लगेगी। तो हेल्पिंग वर्ब वो सब्जेक्ट के हिसाब से लगती है। तो सब्जेक्ट इसका क्या है, यानी कर्ता क्या है इसका, इट है। तो इट के लिए क्या आता है, हैज, हैज लगा दिया। फिर इसके बाद कर्ता इट, इसके बाद नॉट और रेंड, रेंड यहाँ पे मुख्य क्रिया हो गई इसकी, और फिर जो बचा हुआ है उसको लिखेंगे आप टुडे। तो इस तरीके से आप लोग इस ट्रांसलेशन को हल कर सकते हैं। अगर इसमें कोई आपको समस्या है तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज करिए, जिससे कि आपको अगले वीडियो में हम लोग इसका निदान कर सकें। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप लोग इस पर प्रैक्टिस ज़रूर करिए। जो भी ट्रांसलेशन यहाँ पे पढ़ाए जा रहे हैं आप उसको घर जाके अ, मतलब कि जो इंग्लिश ग्रामर की किताब है उससे आप लोग बराबर रिवीजन करते रहिए और अनसॉल्व जो उसमें दिए हैं उसको सॉल्व करिए, तब आपको ये क्लास बेहद ही महत्वपूर्ण नज़र आएगी और आप सक्षम होंगे कि ट्रांसलेशन जो भी दिए होंगे उसको करने में। तो आप लोग प्रैक्टिस करिए, जो भी समस्याएं हैं वो आपको सॉल्व कर ली जाएंगी। तो चलिए ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम लोग प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।